एक छोटे से शहर में एक होनहार छात्रा थी जिसका नाम सिया था। सिया बहुत मेहनती थी और उसके कई सपने थे। वो अपने बोर्ड एग्जाम्स में अच्छे अंक हासिल करना चाहती थी, लेकिन जैसे जैसे एग्जाम्स पास आ रहे थे उस पर तनाव और दबाव बढ़ता जा रहा था। परिवार, दोस्तों और शिक्षकों की उम्मीदों का बोझ उसकी मेहनत पर भारी पड़ रहा था। वो अक्सर इस बात से घबराई रहती थी कि अगर उसने उम्मीद के मुताबिक परिणाम नहीं दिए तो क्या होगा। एक दिन सिया के दादाजी ने उसकी परेशानी भांप ली और उसके पास आकर बैठ गए। उन्होंने उसका हाथ पकड़कर कहा, बेटा, एक समय था जब मैं भी तुम्हारी तरह ही अपने बोर्ड एग्जाम्स को लेकर चिंतित था। मुझे भी बहुत डर लगता था कि अगर मैं अच्छा नहीं कर पाया तो क्या होगा। सिया हैरान होकर अपने दादाजी को देख रही थी। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि उसके दादाजी, जिन्हें वह जीवन में इतना सफल और समझदार मानती थी, कभी उसकी तरह परेशान रहे होंगे। सिया ने उत्सुकता से पूछा, फिर आपने क्या किया दादाजी? दादाजी मुस्कुराए और बोले, तब मेरी एक शिक्षिका ने मुझे ऐसा सुझाव दिया जो मेरी जिंदगी बदल गया। उन्होंने कहा, परीक्षाएं आपके ज्ञान की परीक्षा लेंगी, लेकिन कभी भी आपको यह महसूस मत होने देना कि वे आपकी असली कीमत को माप रही हैं। अंक जरूरी हैं, लेकिन वे केवल एक माध्यम है जो यह बताते हैं कि आपने क्या सीखा है। आपकी काबिलियत या आपके सपने सिर्फ अंकों पर निर्भर नहीं है। उस दिन से मैंने पढ़ाई को एक अलग नजरिए से देखा। मैं अब भी मेहनत करता था, लेकिन अब मुझे असफलता का डर नहीं था। मैं सीखने की प्रक्रिया का आनंद लेने लगा था। दादाजी की यह बात सुनकर सिया का दिल हल्का महसूस होने लगा। उसे अपनी पढ़ाई को लेकर एक नई समझ और आत्मविश्वास मिला। उसने सोचा, मैं भी अपने एग्जाम्स को इसी नजरिए से देख सकती हूं। मुझे केवल अंकों की चिंता छोड़कर जो मैं पढ़ रही हूं उसे समझने की कोशिश करनी चाहिए। इसके बाद सिया ने पढ़ाई का एक नया तरीका अपनाया। उसने एक ऐसा रूटीन बनाया जिसमें उसे आराम करने का समय भी मिलता था, अपने प्रगति का मूल्यांकन करने का मौका मिलता था और अपनी पढ़ाई के उद्देश्य को भी समझने का मौका मिलता था। धीरे धीरे सिया का डर कम हो गया और वह पढ़ाई को एक बोझ के बजाय एक रोमांच की तरह देखने लगी। एग्जाम के दिन भी सिया थोड़ी नर्वस थी, लेकिन उसने दादाजी की बातें याद की। उसने गहरी सांस ली, अपनी तैयारी पर भरोसा किया और एक एक सवाल का आत्मविश्वास के साथ सामना किया। जब परिणाम आए तो सिया ने अच्छे अंक हासिल किए, लेकिन उससे भी बड़ी बात यह थी कि उसे अपनी यात्रा पर गर्व महसूस हुआ। उसने सीखा कि बोर्ड एग्जाम्स उसके बड़े सफर का सिर्फ एक हिस्सा है, उसका संपूर्ण उद्देश्य नहीं। तो इस कहानी को पढ़ने वाले सभी छात्रों के लिए एक सीख है, परीक्षाएं आपकी जिंदगी की एक छोटी सी कहानी है, पूरी किताब नहीं। बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी के लिए और ज्ञान प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल LearnWithAKB को फॉलो करें।
मेहनत ज़रूर।
यहां आपको आने वाली बोर्ड परीक्षाओं से जुड़े महत्वपूर्ण टिप्स और अध्ययन सामग्री मिलेगी। आपके सपनों की उड़ान के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।